Hello dear students, this is Ruchika Chugh. आज के वीडियो में हम Pythagoras Theorem के बेस्ड क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आज का हमारा टॉपिक है problems based on Pythagoras Theorem. तो स्टार्ट करते हैं हम अपना पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, in the given figure, figure is given, if A D is perpendicular on B C then prove A B square plus C D square should be equal to B D square plus A C square. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रूव करना है, गिवन टू प्रूव के फॉर्मेट के साथ हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर अगर बात की जाए गिवन की, हमें क्या गिवन है? हमें एक ट्रायंगल गिवन है और ट्रायंगल में आप देख सकते हैं एंगल ए को 90 डिग्री शो किया गया है। तो हम यहाँ बोल सकते हैं in a right angled triangle A B C, क्या दिया गया है इस ट्रायंगल में? हमें ये दिया गया है A D is perpendicular on B C. बस यही बात हुई है यहाँ पे। आगे हम बात करते हैं टू प्रूव की, जो कि हमें प्रूव करना है। क्या प्रूव करना है? क्वेश्चन में डायरेक्टली मेंशन्ड है, that is A B square plus C D square equal to B D square plus A C square. तो यहाँ पे हमने गिवन एंड टू प्रूव लिख दिया है। स्टार्ट करते हैं इसका प्रूफ। अब क्योंकि हमारा ये जो वीडियो है ये Pythagoras Theorem के ऊपर बेस्ड है, तो डेफिनेटली हमें यहाँ पे क्या लगाना है, यहाँ पे हमें लगानी है Pythagoras Theorem. और Pythagoras Theorem एप्लीकेबल है राइट एंगल ट्रायंगल के लिए। इस पूरे ट्रायंगल की बात करें ए बी सी, ये तो राइट एंगल ट्रायंगल है, साथ के साथ यहाँ पे ये भी शो हो रहा है कि ए डी जो है वो बी सी पे परपेंडिकुलर है। अगर वो परपेंडिकुलर है इसका मतलब ये एंगल हमारा 90 डिग्री है। 90 डिग्री होने का मतलब जो ये ट्रायंगल है ए डी सी वो मानी जाएगी राइट एंगल ट्रायंगल। साथ के साथ ये वाली ट्रायंगल भी मानी जाएगी राइट एंगल ट्रायंगल, क्योंकि अगर इस साइड 90 डिग्री है तो उस साइड भी 90 डिग्री होगा। ये दोनों ट्रायंगल हमारी राइट एंगल ट्रायंगल है और पूरी ट्रायंगल भी राइट एंगल ट्रायंगल है। तो एक बार टू प्रूव में देखते हैं हमें क्या चाहिए, उसके अकॉर्डिंगली हम चूज़ कर सकते हैं हमें कौन सी ट्रायंगल को पिक करना है और वहाँ पर Pythagoras Theorem लगानी है। टू प्रूव में बोला गया है हमें ए बी और सी डी के स्क्वायर के सम को इक्वल प्रूव करना है बी डी और ए सी के स्क्वायर के सम के साथ। तो हमें क्या क्या चाहिए? हमें चाहिए ए बी, हमें चाहिए सी डी और हमें चाहिए बी डी और हमें चाहिए ए सी। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर मैं इन दोनों छोटी वाली ट्रायंगल को लेती हूँ तो ये चारों साइड्स अवेलेबल हैं। तो हम ऐसा ही करते हैं, ये दोनों छोटे ट्रायंगल को लेते हैं क्योंकि दोनों ट्रायंगल भी राइट एंगल ट्रायंगल है। तो स्टार्ट करते हैं हम। फर्स्ट मैं ट्रायंगल लेती हूँ, कोई भी ट्रायंगल ले सकते हैं। मैं ट्रायंगल ले लेती हूँ यहाँ पे A B D. In triangle A B D Angle D is 90 degree. इसका रीज़न क्या है? एंगल डी 90 डिग्री क्यों है? क्योंकि हमें ये गिवन है A D perpendicular on B C, A D perpendicular on B C. तो इसका मतलब क्या हुआ? दिस इम्प्लाइज दैट हम क्या बोल सकते हैं, ये बोल सकते हैं कि यहाँ पे Pythagoras Theorem को लगाया जा सकता है। अब इस ट्रायंगल में अगर एंगल डी 90 डिग्री है तो उस एंगल डी के ऑपोजिट वाली साइड हमें मालूम है हाइपोटेन्यूज होती है। तो हाइपोटेन्यूज क्या होगी यहाँ पे? एंगल डी के अकॉर्डिंगली ए बी हो जाएगी हमारी हाइपोटेन्यूज। तो हम ये बोल सकते हैं A B square is equal to hypotenuse का स्क्वायर किसके इक्वल होता है? वो इक्वल होता है बाकी जो दोनों साइड्स हैं उनके स्क्वायर एंड सम के इक्वल। तो बाकी के दो साइड्स कौन सी हैं? B D and A D. तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं B D square plus A D square, और यहाँ पे रीज़न बोल सकते हैं, रीज़न है हमारा Pythagoras Theorem. सिमिलरली हम क्या करेंगे, जो हमने Pythagoras Theorem triangle A B D में लगाई है, सेम हम लगाएँगे ट्राइंगल ए डी सी। अभी मैं बात करती हूँ इन ट्राइंगल ए डी सी, हमें यहाँ पे क्या गिवन है, angle D equal to 90 degree, और इसका रीज़न भी हम क्या लिख सकते हैं, वो रीज़न जो हमने पहले मेंशन किया है, रीज़न है A D perpendicular on B C. तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे भी Pythagoras Theorem लग सकती है। Pythagoras Theorem मतलब कि हाइपोटेन्यूज स्क्वायर। इस ट्रायंगल में अगर ये एंगल डी 90 है तो इसकी ऑपोजिट साइड हमारी क्या है, ए सी। तो ये होगा A C square equal to बाकी की बची साइड्स, बाकी की बची साइड्स है ए डी एंड हम बोल सकते हैं C D, A D square plus C D square. Reason फिर से सेम हम यहाँ पे शो करेंगे, रीज़न है Pythagoras Theorem. तो अब यहाँ पे हमारी दो इक्वेशन फॉर्म हो चुकी है, दोनों इक्वेशन के लिए हमने राइट एंगल ट्रायंगल को यूज़ किया, दोनों में Pythagoras Theorem लगाई है। दोनों इक्वेशन को एक बार नाम दे देते हैं, ये इक्वेशन 1 और ये इक्वेशन 2। अब इक्वेशन 1 एंड 2 को हमें कुछ ऐसा कॉम्बिनेशन देना है, addition या subtraction या कुछ और, ताकि हमें फाइनली जो चाहिए वो मिल जाए। यहाँ पर मैं करना चाहूँगी, आप देख सकते हैं A B square and A C square दोनों इक्वेशन की लेफ्ट हैंड साइड है, बट यहाँ अगर बात करें टू प्रूफ में A B square and A C square दोनों साइड्स में है, एक लेफ्ट हैंड साइड में एक राइट हैंड साइड में। जब ऐसा होता है तो हम जनरली क्या करते हैं, उन इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो चलिए सब्ट्रैक्ट करते हैं इक्वेशन 2 को इक्वेशन 1 से, तो क्या मिलता है, by subtracting Equation 2 from equation 1। पहले इक्वेशन 1 रखेंगे, बाद में subtraction एंड बाद में इक्वेशन 2 की हम जो भी साइड्स है वो लिखेंगे। इक्वेशन 1 है A B square left hand side में और इक्वेशन 2 है A C square. Right hand side की बात करें, इक्वेशन 1 है B D square plus A D square minus, right hand side बात करें इक्वेशन 2 की तो वो है ए डी स्क्वायर, यहाँ पे प्लस सी डी स्क्वायर है तो subtraction में हो जाएगा माइनस सी डी स्क्वायर। अब हमें क्या करना है, इसको फर्दर सॉल्व करना है। ये होगा A B square minus A C square equal to B D square. अब यहाँ आप देख सकते हैं ए डी स्क्वायर प्लस में, ए डी स्क्वायर माइनस में, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। आगे हमें मिलेगा माइनस सी डी स्क्वायर। क्या ये वही है जो हमें चाहिए? वैल्यूज़ तो वही हैं, लेकिन जो हमारी जो साइड्स हैं वो इंटरचेंज हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं टू प्रूफ के अकॉर्डिंगली हमें वो सारी चीज़ें तो मिल चुकी हैं, A B square, A C square भी मिल चुका है, बी डी स्क्वायर भी मिल चुका है, सी डी स्क्वायर भी मिल चुका है, लेकिन वो आपस में अपनी पोजीशन पे नहीं है। तो कैसे कर सकते हैं, ट्रांसपोज करके इधर का उधर शिफ्ट करके साइन को चेंज करके। तो हम यहाँ क्या करेंगे, ए बी स्क्वायर हमें लेफ्ट हैंड साइड में चाहिए तो ए बी स्क्वायर यहीं पे रहेगा, माइनस ए सी स्क्वायर है हमें वो राइट हैंड साइड में चाहिए तो माइनस ए सी स्क्वायर वहाँ जाके प्लस ए सी स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पर बी डी स्क्वायर पहले ही है, बी डी स्क्वायर हमें राइट हैंड साइड में चाहिए, सी डी स्क्वायर हमारा राइट हैंड साइड में माइनस है तो लेफ्ट में आके ये क्या हो जाएगा, प्लस सी डी स्क्वायर। यहाँ पर B D square right hand side में और ये माइनस ए सी स्क्वायर हो जाएगा plus A C square. I think आप देख सकते हैं जो हमें चाहिए था मिल चुका है। तो जो हमें चाहिए था मिल चुका है। तो फाइनली हम यहाँ पे क्या बोल सकते हैं, हम बोल सकते हैं हेंस प्रूफ्ड। चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है prove that the sum of the squares of the sides of a rhombus, यहाँ पे रोम्बस की बात हो रही है, it should be equal to the sum of the square of its diagonal. मतलब स्टेटमेंट के अकॉर्डिंगली अगर हम बात करें तो हमारे पास रोम्बस है जो कि इस तरह से दिखता है, आपको मालूम है। इस रोम्बस का नाम रख देते हैं हम ए बी सी डी। क्या बोला गया हमें प्रूव करना, sum of square of sides, ये सारी साइड मतलब ए बी स्क्वायर, सम बोल रहे हैं तो प्लस करना होगा, A B square plus B C square plus C D square plus D D A square किसके इक्वल होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए उनके डायगोनल के स्क्वायर के सम के इक्वल, मतलब कि A C square and B D square. तो यहाँ पर अगर मैं बात करती हूँ गिवन की, तो गिवन क्या है, गिवन है एक क्वाड्रिलेटरल है ए बी सी डी, जो कि क्या है, इज अ रोम्बस। बस हमें यही गिवन है। रोम्बस के जितने भी प्रॉपर्टीज़ हैं वो सारी हम यूज़ कर देंगे और मेंशन कर देंगे गिवन। क्या प्रूव करना है, टू प्रूव। टू प्रूव यहाँ पे रहेगा sum of square of all the sides, means what, A B square plus B C square plus C D square plus D A square should be equal to sum of square of its diagonals. इसके डायगनल्स क्या हैं, A C square plus B D square. तो डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं हम इसका प्रूफ। तो इसके अगर मैं प्रूफ की बात करूं, डायगोनल जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट हो रहे हैं इस पॉइंट को अगर मैं ओ ले लेती हूँ, और हमें ये भी मालूम है कि किसी भी रोम्बस में इसकी दो तीन प्रॉपर्टीज़ होती हैं। पहली प्रॉपर्टी की बात करूँ तो इस रोम्बस की सारी साइड्स क्या हैं, इक्वल होती हैं। सेकंड प्रॉपर्टी की बात करूँ तो इसके जो डायगनल्स हैं वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। तीसरी प्रॉपर्टी की बात करूँ तो जो डायगनल्स हैं वो क्या होते हैं, 90 डिग्री टू ईच अदर। तो ये सारी प्रॉपर्टी को हम यूज़ करेंगे और इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले मैं लेना चाहूँगी triangle A O B. In triangle A O B, इस ट्राइंगल ए ओ बी में हम यहाँ बोल सकते हैं एंगल ओ। एंगल ओ क्या है, 90 डिग्री है। रोम्बस की प्रॉपर्टी है तो यहाँ मेंशन कर देते हैं because in rhombus diagonals are perpendicular to each other. और अगर एंगल ओ 90 डिग्री है, मतलब ये ट्रायंगल ए ओ बी हमारा राइट एंगल ट्रायंगल है, यहाँ पर हम Pythagoras Theorem अप्लाई कर सकते हैं। तो Pythagoras Theorem क्या होगी, एंगल ओ 90 है तो उसके ऑपोजिट साइड हाइपोटेन्यूज होगी, A B square equal to हो जाएगी A O square plus O B square. इसका रीज़न हमें यहाँ मेंशन करना होगा, रीज़न यहाँ पर है Pythagoras Theorem. और अगर Pythagoras Theorem को आगे फर्दर हम यहाँ इलेबोरेट करें इस इक्वेशन को, तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, A B square is equal to, यहाँ पे ए ओ की बात हो रही है, हमें ए ओ नहीं चाहिए, हमें फाइनली डायगोनल चाहिए। तो क्या हम ए ओ से ए सी की तरफ शिफ्ट हो सकते हैं? हो सकते हैं, क्योंकि ए ओ ए सी का हाफ है। तो ए ओ की जगह हम लिख सकते हैं ए सी अपॉन टू, ए सी का हाफ प्लस सिमिलरली जो हमारा ओ बी है वो बी डी का हाफ है, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं B D upon two square. Reason यहाँ लिख सकते हैं because in rhombus diagonals bisect each other. आप यहाँ देख सकते हैं मैंने रोम्बस के सारी प्रॉपर्टी को यूज़ कर लिया। उसका जो डायगनल्स हैं परपेंडिकुलर होते हैं, उसके जो डायगनल्स हैं वो बाइसेक्ट करते हैं। थर्ड प्रॉपर्टी ये होती है कि रोम्बस की सारी साइड्स इक्वल होती है, वो भी हम आगे जाके यूज़ करेंगे। फिलहाल इसे हम सिंप्लीफाई करते हैं। तो सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या मिलेगा नेक्स्ट स्टेप में? नेक्स्ट स्टेप में हमारा L H S A B square equal to A C by two whole square बन जाएगा A C square by four plus B D by two whole square बन जाएगा B D square by four. LCM लेंगे फोर, वो एलसीएम हमारा लेफ्ट हैंड साइड में चला जाएगा। फर्दर इसे लिखा जा सकता है four A B square equal to A C square plus B D square. क्या हमें कुछ ऐसा ही प्रूव करना है? डायगोनल का हमारा जो सम आ चुका है स्क्वायर के साथ, लेकिन हमारा जो लेफ्ट हैंड साइड है वो सिर्फ एक साइड की बात कर रही है, लेकिन हमें चारों साइड चाहिए। तो चारों साइड्स के लिए हम क्या करेंगे, ये फोर ए बी स्क्वायर को एक्सपैंड करेंगे। कैसे एक्सपैंड करेंगे? ए बी स्क्वायर को मैं लिख सकती हूँ four times A B square plus A B square plus A B square plus A B square. Right hand side है हमारी A C square plus B D square. और हमें मालूम है रोम्बस में सारी साइड्स इक्वल होती हैं, तो मैं फर्स्ट ए बी स्क्वायर को ए बी स्क्वायर लिखूंगी, सेकंड को हम रिप्लेस कर सकते हैं बी सी स्क्वायर से, थर्ड को रिप्लेस कर सकते हैं हम सी डी स्क्वायर से, फोर्थ को रिप्लेस कर सकते हैं डी ए स्क्वायर से, is equal to A C square plus B D square. यहाँ पे रीज़न लिख सकते हैं because in rhombus all sides are equal. अब इसे अगर हम टू प्रूफ से प्रूफ, अ, कंपेयर करें तो ये वही चीज़ है जो हम प्रूव करना चाहते हैं। In a rhombus sum of square of all the sides equal to sum of square of its diagonal. तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं हेंस प्रूव्ड। तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चन जहाँ पे हमने Pythagoras Theorem को यूज़ किया और कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए। यहाँ पर हमारा टेंथ क्लास का chapter ट्रायंगल ख़त्म होता है। अगले वीडियो पे हम मिलते हैं अगले chapter के साथ। तब तक कीप रिवाइजिंग।